मार्गशीर्ष प्रारंभ उत्तर संपूर्ण। जानकारी। मार्गशीर्ष मास का हिंदू धर्म में महत्वपूर्ण स्थान है। यह मास भगवान श्री कृष्ण को भी बहुत प्रिय है। मार्गशीर्ष महीने की पूर्णिमा मृगशिरा नक्षत्र से युक्त होती है, इसलिए इसका नाम मार्गशीर्ष कहलाया। मृगशिरा नक्षत्र का दूसरा नाम आग्रहायणी नक्षत्र है और इसी नाम पर इस महीने को अगहन भी कहा जाता है। साधारण भाषा में इस महीने को मंगसिर कहते हैं। चलिए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। कब है मार्गशीर्ष प्रारंभ? मार्गशीर्ष मास हिंदू वर्ष का नौवां महीना होता है और यह कार्तिक शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से अगले दिन प्रतिपदा को शुरू होता है। मार्गशीर्ष के दौरान पूर्णिमा भी होती है, जिसे शुक्ल पूर्णिमा या मार्गशीर्ष पूर्णिमा भी कहते हैं। इस साल यह गुरुवार 8 दिसंबर 2022 को पड़ेगी और इसकी शुभ तिथि का प्रारंभ दिसंबर 2022 को पड़ेगी और इसकी शुभ तिथि का प्रारंभ और समापन कुछ इस प्रकार है। पूर्णिमा प्रारंभ 7 दिसंबर 2022 पूर्वाह्न आठ बजकर एक मिनट बजे पूर्णिमा समाप्त 8 दिसंबर 2022 पूर्वाह्न नौ बजकर सैंतीस मिनट बजे। मार्गशीर्ष प्रारंभ उत्तर का महत्व क्या है? एक, इस महीने के आरंभ से ही सतयुग का आरंभ हुआ था। दो, मान्यता यह भी है कि इसी मास में भगवान श्री राम जी और भगवान शिव का विवाह संपन्न हुआ था। भगवान श्री कृष्ण ने क्या कहा है इस माह के बारे में? भगवान श्री कृष्ण ने मार्गशीर्ष मास के बारे में कहा था कि यह मास उनका ही स्वरूप है और उनको यह मास बहुत प्रिय है। उन्होंने यह भी कहा, जो मनुष्य सुबह जल्दी उठकर मार्गशीर्ष मास में स्नान ध्यान करेगा, उससे मैं प्रसन्न रहूँगा। इसलिए इस मास में श्री कृष्ण की पूजा आराधना, ध्यान करने से मनुष्य के सभी मनोरथे पूरी होती हैं। मार्गशीर्ष प्रारंभ उत्तर में क्या क्या किया जाता है? भगवान श्री कृष्ण ने मार्गशीर्ष मास के बारे में कहा था कि यह मास उनका ही स्वरूप है और उनको यह मास बहुत प्रिय है। उन्होंने यह भी कहा, जो मनुष्य सुबह जल्दी उठकर मार्गशीर्ष मास में स्नान ध्यान करेगा, उससे मैं प्रसन्न रहूँगा। इसलिए इस मास में श्री कृष्ण की पूजा आराधना, ध्यान करने से मनुष्य के सभी मनोरथे पूरी होती हैं।
मार्गशीर्ष प्रारंभ उत्तर में क्या क्या किया जाता है? एक, इस महीने प्रातः जल्दी उठकर स्नान अथवा पूजा अर्चना करने का विधान है। इसके पश्चात भगवान के मंत्र नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना भी अति उत्तम माना गया है। दो, इस महीने में दान करना अच्छा माना गया है। सर्दी का मौसम आरंभ हो जाता है, इसलिए ऊनी कपड़े, कंबल, आसन आदि दान करना अच्छा होता है। पूजा संबंधित सामग्री का दान भी की जाती है। तीन, इस माह की पूर्णिमा तिथि भी बहुत महत्वपूर्ण मानी गई है। यह भगवान विष्णु को समर्पित है, इसलिए इस दिन उनकी नारायण रूप में पूजा की जाती है। इसके साथ ही व्रत रखकर भगवान विष्णु का ध्यान किया जाता है। जय श्री कृष्णा।